नमस्कार दोस्तों, आप सबका मैं स्वागत करती हूँ देश के सबसे बड़े ऑनलाइन प्लेटफॉर्म अनअकैडमी में, और मैं हूँ आपकी एडुकेटर डॉक्टर Anupama Pandey, और आप जुड़ गए हैं देश के सबसे बड़े ऑनलाइन प्लेटफॉर्म अनअकैडमी से। चलिए बच्चों, हम अपने सेशन को शुरू करते हैं और मैं आपकी एडुकेटर हूँ। और इसी के साथ भाई आपको पता होगा इतिहास के अति महत्वपूर्ण 500 प्रश्न जो मैं आपको कवर करा रही हूँ, इसको हम कवर करेंगे। तो चलिए बच्चों, हम अपने टॉपिक पे चलते हैं। मैं हूँ आपकी एडुकेटर डॉक्टर Anupama Pandey और भाई सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की एडुकेटर हूँ। साथ में भाई हम देखेंगे सेवन इयर्स ऑफ मेरी टीचिंग एक्सपीरियंस है। एनसीईआरटी आपका हिस्ट्री ऑप्शनल भी आपका पढ़ाते हैं और NCERT, old Indian society, social issue, ये सभी कुछ पढ़ाते हैं। टेलीग्राम ऐप द्वारा आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। आप भाई टेलीग्राम ऐप द्वारा भी हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। यहाँ पर आपको लाइव क्लासेस मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगा, क्विज मिलेगा, डाउट क्लियरिंग सेशंस भी आपको मिलता है अगर आप हमारा सब्सक्रिप्शन लेते हैं। भाई आपको करना क्या है, फ़ोन उठाना, अनअकैडमी के लर्निंग ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। स्टेप फोर में आपका गोल्स है, स्टेप फाइव में आपका प्लस का कोर्स है। और भाई स्टेप सेवन आप देखेंगे एन यू वन वन मेरा रेफर कोड है, इसको आप जब भी प्रयोग करते हैं आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। भाई आप जो बच्चे यहाँ पर क्लास कंटिन्यू कर रहे हैं उनको हम देखेंगे, आप जब ऐप में आकर क्लास करते हैं तो भाई आपके उसमें कॉइन्स ऐड होता है, तो यहाँ पर उसका भी दस परसेंट मिलता है। कुल मिला के आपको दस परसेंट इधर मिला और दस परसेंट इधर मिला। तो भाई आप देखेंगे जितना ज़्यादा आप ऐप में हमारा क्लास करते हैं, फ्री क्लासेस जो स्पेशल का होता है उसमें आपको दस परसेंट का यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाता है, जिसमें आप देखेंगे आपको कुछ कॉइन्स आता है, वो आपको जब आप सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आपके पैसे में डिडक्ट हो जाएगा। भाई मैं हूँ, भाई आप जो है मेरा कोड का प्रयोग ज़रूर करिए। और जब भी आप किसी क्लास को अनलॉक करने जाते हैं, अनलॉक करते समय किसी क्लास को भाई आप मेरे जो है कोड का प्रयोग ज़रूर करिए, A N U one one. Subscription का और फ़ायदा क्या है? सब्सक्रिप्शन का फ़ायदा ये है कि आप डाउनलोड कर सकेंगे पीडीएफ, आप जो है टेस्ट सीरीज़ है, प्रॉपर गाइडेंस है, कहीं भी किसी भी समय भाई आप जो है यहाँ पर आप देखेंगे आपको लाइव क्लास मिलेगा, बेस्ट एडुकेटर मिलेंगे, सभी कुछ मिलेगा। भाई आप में जो बच्चे एक साथ में पे नहीं कर सकते वो ई एम आई में भी एडमिशन ले लीजिए, लेकिन भाई मेरे कोड का प्रयोग करना मत भूलिए। और आपको ये भी बता दें कि आप चाहे आई ए एस में एडमिशन लो या आप नीट में एडमिशन लो या जे आर एफ में लो या फिर आप पी सी एस में लो, भाई आप कहीं पे भी एग्ज़ाम में, किसी भी एग्ज़ाम में भाई आप जो है एडमिशन ले सकते हैं, सारे सब्सक्रिप्शन में आपको जो है डिस्काउंट मिलेगा। पहला क्वेश्चन हिस्ट्री का है, आपको पता है, और हम 451 क्वेश्चन में पहुंच गए हैं। और आपको बता दें बच्चों, अभी आपका हिस्ट्री वाला सेक्शन 500 का ख़त्म हो जाएगा, तो मैं 201 क्वेश्चन आपका पॉलिटी का लेकर आऊँगी। टू हंड्रेड, सॉरी, टू हंड्रेड, जो आपका वन होगा, यहाँ पर हम देखेंगे 201 पॉलिटी का, 201 आपका ज्योग्राफी का लेकर आएंगे, और 200 सब ये दोनों आपका भाई एनसीईआरटी बेस है, ये आपके एनसीईआरटी के क्वेश्चन होंगे, ध्यान रखना। और ये क्वेश्चन मैं आपका जो है लेकर आऊँगी, ये भी आपको मिलेगा।
भाई धर्म सभा के संस्थापक थे कौन? भाई 451 का आंसर आपको बताना है। धर्म सभा के संस्थापक कौन थे? देवेंद्र नाथ टैगोर, केशव चंद्र सेन, दयानंद सरस्वती और राधाकांत देव। भाई जो बच्चे क्लास में है सभी बच्चे क्लास को लाइक करेंगे और शेयर भी कर देंगे, ठीक है। आप सभी बच्चे भाई क्लास को लाइक और शेयर करेंगे। आप सभी बच्चे, पहला क्वेश्चन आपके वॉल पे है, धर्म सभा का संस्थापक था कौन? 451 का आंसर आपको देना है, धर्म सभा का संस्थापक कौन था? भाई बहुत इजी क्वेश्चन है, धर्म सभा का आपको संस्था संस्थापक बताना है। भाई हम देखेंगे आपका आंसर जो होगा यहाँ पर 451 का आंसर आपको डी होगा, is a Radhakant Dev. Is a हम देखेंगे आपका Radhakant Dev is a right answer होगा। Radhakant Dev is a right answer होगा। आप सभी बच्चे भाई देखेंगे आपका आंसर जो होगा यहाँ पर Radhakant Dev is a right answer होगा। भाई हम देखेंगे यहाँ पर Dharam Sabha was formed in 1829। हम देखेंगे is a Dharam Sabha, okay, was हम देखेंगे formed, was formed, was formed in 1829 in Calcutta, in Calcutta by आपका Radhakant Dev. Okay, the organisation was, हम देखेंगे specially the organisation was establish mainly to counter the ongoing, हम देखेंगे यहाँ पर जो है क्यों किया गया था इसका स्थापना, इसके बारे में बता दें। Ongoing social reform movement lead by हम देखेंगे प्रोटोजेनिस सच राजा राम मोहन राय एंड हेनरी डेरोजोई। ऐसा हम देखेंगे इसमें जो है स्पेशली हम देखते हैं तो भाई हम देखेंगे इसकी स्थापना की गई थी, क्यों की गई थी ये भी मैंने आपको बता दिया। तो भाई आप देखेंगे आपका आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन है 52 नंबर क्वेश्चन, स्वामी विवेकानंदा का मूल नाम क्या था? भाई आपको पता होगा स्वामी विवेकानंद के जो गुरु थे, आप देखेंगे इसके बारे में भी आप जानते हैं, है ना। भाई हम देखेंगे स्वामी विवेकानंदा ने, हम देखेंगे विवेकानंद, हम देखेंगे जो मठ है, हम देखेंगे इसकी स्थापना में इनका रोल प्ले है। और हम देखेंगे स्वामी विवेकानंदा के बारे में भाई आपको मैंने काफ़ी स्टोरी भी इसके बारे में बताया था। नॉर्मली भाई हम देखेंगे तो इनका नाम जो था भाई आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हैं, is a Narendra Dutt, is a Narendra Dutt. हम देखेंगे Calcutta, he was born, he was born 1863 in Calcutta, in Calcutta, okay, in Calcutta. And then हम देखेंगे he was die, he was die fourth July nineteen hundred two in Belur Math, in Belur Math, हावड़ा। सो सभी बच्चे जो हमसे जुड़ रहे हैं सभी बच्चे क्लास को लाइक एंड शेयर भी करेंगे, ओके। और रामकृष्ण मिशन के हम देखेंगे स्थापना करने में भाई इन्हीं का हम देखेंगे योगदान था। भाई आप जानते ही है कि इनके जो गुरु थे स्वामी रामकृष्ण जी, इनके भाई आ, आ, इन्हीं के कारण हम देखेंगे इन्होंने अपनी लाइफ को काफ़ी परिवर्तन कर लिया। और भाई शिकागो धर्म सम्मेलन में भी गए थे। भाई आपको पता होगा कि शिकागो शिकागो जो धर्म सम्मेलन था <clears throat> यहाँ पर भी हम देखेंगे भारत की तरफ से गए थे। और भाई ऐसे कई सारे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। So D is the right answer है। भाई आपको बता दें, आपने जो बच्चे हमारे सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो सब्सक्रिप्शन में भाई हम देखेंगे प्लस में और भी एडुकेटर आपका क्लास ले रहा है जी, दूसरे एडुकेटर जो क्लास ले रहे हैं उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। मुख्यतः किसके प्रयास से सती प्रथा का उन्मूलन हुआ? भाई सती प्रथा आपको पता होगा स्पेशली जो इसकी उन्मूलन का काम जो हम देखेंगे ये आपका बंगाल में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? बंगाल में। भाई आपको पता ही होगा कि बंगाल की जो स्थिति थी बहुत बुरी थी और यहाँ पर आ, भाई छोटे छोटे बच्चियों को हम देखेंगे पति मरने के साथ चिता में जला करके। सती प्रथा है क्या? भाई हम देखेंगे हिंदू धर्म से इसका संबंध है। और भाई हम देखेंगे छोटे छोटे उम्र की लड़कियाँ या जो भी है, पति मरने के बाद पत्नी को पति की चिता में जला दिया जाता है। पत्नी को क्या करते हैं भाई हम देखेंगे पति के साथ हम देखेंगे मरे पति, पति के साथ जो मरे हुए हैं, मरे हुए हैं उसके साथ हम देखेंगे चिता में जला दिया जाता है। ठीक है, चिता में हम देखेंगे जला दिया जाता है। आपको पता ही होगा ये बहुत बुरी आ, आ, तरीका है था हमारे समाज का। और राजा राम मोहन राय भाई आपको पता होगा एक धर्म सुधारक थे, इन्होंने समाज में आ, काफ़ी कुछ किया। और सती प्रथा से संबंधित हम देखेंगे यहाँ पर जो एक्ट है इन्होंने, इनके कारण ही हम देखेंगे पास हुआ है। ठीक है, 1829 भाई आपने सुना होगा सती प्रथा, आपका सती प्रथा एक्ट भाई आप लोगों ने सुना होगा इन 1829 4 दिसंबर भाई एक अमान्य प्रथा थी, ध्यान रखना। भाई आपका governor general Lord William Bentinck की मदद से हुआ है। किसका? गवर्नर जनरल आपका लॉर्ड विलियम आपका बेंटिक की मदद से हम देखेंगे ये हुआ था। और भाई आपका आंसर होगा D, Raja Ram Mohan Roy. The Bengal Sati regulation which आप देखेंगे नॉर्मली भाई बैंडेड आता है प्रैक्टिस, और हम देखेंगे इसके लिए December four eighteen twenty nine governor general Lord William Bentinck ने इसे भाई हम देखेंगे राजा राम मोहन राय के हम देखेंगे इसमें इन्वॉल्व होने के बाद हम देखेंगे इसको फाइनली ये एबलिश कर दिया गया था। भाई आप जानते हैं कि इनकी भाभी को जलाया गया था इनके भैया के मरने पर। वैसे भी कलकत्ता में अब बंगाल में हम देखेंगे ये बहुत फेमस था और शुरू में इसे बंगाल में शुरू किया गया था। उन्मूलन की प्रथा पहला हम देखेंगे बंगाल में स्टार्ट किया, फिर हम देखेंगे पूरे भारत में शुरू कर दिया गया था। आर्य समाज किसके विरुद्ध है? इस्लाम, धार्मिक अनुष्ठान, मूर्ति पूजा, हिंदुत्व या ईश्वर के अस्तित्व। आर्य समाज किसके विरुद्ध था?
भाई हम देखेंगे आर्य समाजी दयानंद सरस्वती, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चे, ध्यान रखना, ये सारे क्वेश्चन हम देखेंगे एग्जाम में आता है, ठीक है। आर्य समाज की स्थापना की जब हम बात करते हैं दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती है ना, as a founded, as a founded, Dayanand Saraswati is a founded, हम देखेंगे यहाँ पर इसकी स्थापना की थी। और भाई हम देखेंगे कि इसका हेडक्वार्टर जब हम देखते हैं महर्षि, इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। अब हम देखते हैं यहाँ पर जब हम आर्य समाज की बात करते हैं तो एक हिंदू सुधार आंदोलन है ये। ये क्या था? कुल मिला के हिंदू सुधार आंदोलन। देखो भाई इसने खुल के हम देखेंगे समाज में ढकोसलावादी, ब्राह्मणवाद, इन सब का विरोध किया। भाई इनका मानना था कि जो ब्राह्मणवाद का इन्होंने विरोध किया, आप देखेंगे इन्होंने कहा था कि वेदों की ओर लौटो, गो बैक हम देखेंगे इज अ वेदा, है ना, वेदों की ओर लौटो, वेदों की ओर हम देखेंगे लौटो इन्होंने शुरू किया था। और भाई हम देखेंगे शुद्धि आंदोलन इन्हीं के द्वारा शुरू किया गया था। भाई आपको पता होगा कि काफ़ी लोगों ने जो अपना धर्म परिवर्तन कर लिया था, कुछ मुस्लिम बन गए थे, कुछ ईसाई बन गए थे, तो हम देखेंगे इनको दोबारा हम देखेंगे वहाँ वापस लाने का काम किया था इन्होंने अपने हिंदू धर्म में शामिल का। और गौरक्षणी सभा का इन्होंने स्थापना किया था, गौरक्षणी सभा का। अब आप बोलेंगे भाई ये करना क्या चाहते थे? भाई इन्होंने हिंदू में धर्मवाद, कर्मकांड का विरोध किया, कर्मकांड का भाई ब्राह्मणवाद का विरोध किया, कर्मकांड का विरोध किया, ठीक है। भाई ये जानते थे भाई, आप देखेंगे इसकी स्थापना को अभी 145 वर्ष हो गए हैं, क्योंकि इसकी स्थापना 10 अप्रैल आपका यहाँ पर हम देखेंगे 1875 में की गई थी। भैया आप देखेंगे कि यहाँ पर जो एक धार्मिक संगठन था इसका मुख्यालय आपको दिल्ली पे मिलेगा और ये पूरे तरीके से हिंदू धर्म में हम देखेंगे ये सुधार चाहते थे, चाहते थे कि हिंदू धर्म अपनी रूढ़िवादिता से निकल जाए। तो आपका आंसर जो होगा यहाँ पर बी होगा, आप सभी देखेंगे जी आप लोगों का आंसर भी। मूर्ति पूजा का विरोधी थे, धार्मिक अनुष्ठान के ये क्या थे, विरोधी थे, इन सब के विरोधी थे। युवा बंगाल आंदोलन के नेता कौन थे? भाई आप लोगों ने कई बार सुना है, देखा है, मुझे पता नहीं अभी आप लोगों को याद है कि नहीं। आ, मैंने आपको पूरा भाई इसके बारे में आ, युवा बैंग आ, जो बंगाल आंदोलन है इसके बारे में मैंने आपको पढ़ाया भी था। तो भाई आपको बताना है युवा बंगाल आंदोलन, देवेंद्र नाथ टैगोर, विवियन डेरोजोई, राजा राम मोहन राय या डेविड हेयर, विच वन भाई? भाई आपको बताना है यंग बंगाल, बंगाल के क्रांतिकारी है ना, बंगाली स्वतंत्र चिंतकों का एक समूह था। और भाई हम देखेंगे जब हम बात करते हैं तो 455 का आंसर क्या होगा आपको बताना है। भाई हम देखेंगे हिंदू कॉलेज के क्रांतिकारी एक शिक्षक थे हेनरी ल्यू डेरोजी। ये आप देखेंगे आपका हिंदू कॉलेज, इस हिंदू कॉलेज के हम देखेंगे एक जो है एक शिक्षक थे, ठीक है, इनके द्वारा हम देखेंगे भाई ये चलाया गया था। और भाई हम देखेंगे इन्होंने यंग बंगाल आंदोलन की स्थापना की और भारत में इसकी स्थापना के बाद में इन्होंने जो है स्पेशली हम देखेंगे काफ़ी कुछ भाई इस क्षेत्र में अपना काम किया, लेकिन हम देखेंगे काफ़ी कम उम्र में इनका डेथ भी हो जाता है। तो भाई हम देखेंगे कि यहाँ पर जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर वाज फाउंडेड हम देखेंगे स्पेशली भाई हम देखेंगे यंग बंगाल आंदोलन के बारे में भाई डलहौजी का नाम तो आ ही गया कि डलहौजी ने भाई इसकी स्थापना की थी, भाई मैंने आपको बता ही दिया। यंग बंगाल आंदोलन की हम देखेंगे स्थापना की हम आ, बात करते हैं या स्टैब्लिश की बात करते हैं तो भाई कब किया गया था ये आपसे पूछा है, बी आप लोगों ने आंसर बता ही दिया। तो भाई हम देखेंगे इसकी स्थापना स्पेशली हम देखेंगे कब हुआ था, ये आपके लिए भी ये कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। आप देखेंगे 1826 में इसे जो है इनका अपॉइंटमेंट होता है, आप देखेंगे एज ए कॉलेज में शिक्षक के रूप में, और इन्हीं के द्वारा हम देखेंगे यंग बंगाल आंदोलन की हम देखेंगे यहाँ पर जो है ये नेता के रूप में आपको नजर आते हैं और इन्होंने यंग बंगाल आंदोलन शुरू किया था। भाई आप देखते हैं कि यंग बंगाल आंदोलन के बारे में जब बात करते हैं तो एक पुनर्जागरण आंदोलन था। और भाई हम ये भी देखेंगे कि यहाँ पर जो 1828 में एकेडमिक एसोसिएशन की इन्होंने स्थापना भी की थी, ठीक है। भाई हम देखेंगे इन्होंने जो है एकेडमिक एसोसिएशन की स्थापना भी की थी। तो भाई हम देखेंगे यंग बंगाल आंदोलन, हम देखेंगे यहाँ पर जो है भाई हम देखेंगे डलहौजी और यंग बंगाल आंदोलन। यंग बंगाल बंगाल में आधुनिक आंदोलन की शुरुआत करने में 1817 में स्थापित कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की भूमिका रही, ध्यान रखना। भाई हम देखेंगे वैसे ही आप देखेंगे डलहौजी जो है 17 साल के युवा, इनके पिता पुर्तगाल के थे और माता जो थी ब्रिटिश थी, भारत के थे भी नहीं, लेकिन शिक्षक के रूप में हिंदू कॉलेज में इन्होंने प्रवेश किया। और हम देखते हैं कि बच्चों इन्होंने जो है यहाँ पर समाज को कहीं ना कहीं बदलने का सोचा। और भाई हम देखेंगे इसके बाद में इसे बर्खास्त भी कर दिया गया और इनका काफ़ी कम एज में हम देखेंगे इनका डेथ भी हो गया था। कम एज में हम देखेंगे इनका डेथ भी हो गया था, इन्हें हैजा हो गया था या ऐसे ही कुछ बीमारी हो गई थी, इसके कारण हम देखेंगे ये जो है इनका डेथ भी हो गया था। और इसकी स्थापना इन्होंने की थी इस आंदोलन की इसे 1899, 1899 में भाई हम देखेंगे इन्होंने जो है इसकी स्थापना की थी। तो आपका आंसर भाई हमने आपको इतना सब कुछ बता दिया जी, आप लोगों का आंसर सही है भाई, B is the right answer होगा। किस धर्म सुधारक की मृत्यु भारत के बाहर हुई थी? दयानंद सरस्वती, रामकृष्ण परमहंस, ज्योतिबाई फूले या राजा राम मोहन राय? भाई आपको बताना है किसकी, भाई हम देखेंगे किस धर्म सुधारक की मृत्यु भारत के बाहर हुई थी। 456 का भाई आपको आंसर बताना है।
जी आपका आंसर होगा राजा राम मोहन राय। भाई राजा राम मोहन राय का जन्म हम देखेंगे, एक्चुअली राजा राम मोहन राय को विदेश से ज़्यादा प्यार था। हम देखेंगे इनका अंतिम समय जो है, जब हम राजा राम मोहन राय की बात करते हैं तो भाई हम देखेंगे कि इनका डेथ जो है भारत में नहीं हुआ था, ठीक है। As a Indian historian you know I think. भाई आप देखेंगे कि इनका डेथ जो है यूनाइटेड किंगडम में हुआ था। कहाँ हुआ था इनका डेथ? इनका डेथ हम देखेंगे यूके में हुआ था जी, यूके में हुआ था और हुआ था 27 सितंबर 18 आप देखेंगे 33 में। और भाई ये आपका यूके में था, यूनाइटेड किंगडम में था और ब्रिस्टल में। भाई आप सभी बच्चे जो है ना क्लास में जो बच्चे हैं भाई सभी बच्चे क्लास को शेयर और लाइक ज़रूर करिए, शेयर और लाइक भाई ज़रूर करिए। आपको बता दें आप सभी बच्चे भाई शेयर और लाइक ज़रूर करिए। भाई हम देखेंगे राजा राम मोहन राय की, हम देखेंगे जब हम बात करते हैं as a Brahmo Samaj, he was founded, हम देखेंगे he was founded is a Brahmo Samaj, is a Brahmo Samaj, is is Brahmo Samaj. And हम देखेंगे बच्चों यहाँ पर जो है जब हम बात करते हैं तो इनका जन्म नाइनटीन सेवनटीन सेवेंटी टू में हुआ था। भाई डेथ की बात हुई तो बर्थ की भी बात कर लें। इनका बर्थ हम देखेंगे आपका जो है 1772 में हुआ था, ठीक है। और भाई आपको मैंने ये बताया भी था भाई सती प्रथा का उन्मूलन इन्होंने किया था। डी आपका आंसर होगा, D is the right answer. 457 Wahhabi आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ था? भाई बहावी आंदोलन के बारे में भाई आप जितने मूवमेंट पढ़ते हो उसमें बहावी आंदोलन भी भाई हम देखेंगे आपको पढ़ने को मिलता है। तो भाई हम देखेंगे बहाबी वहाबी मूवमेंट के बारे में बताना है भाई ये कहाँ पे होता है। Is a Wahhabi movement, is a Wahhabi movement. भाई आपको बताना है वहाबी आंदोलन है क्या, कहाँ से शुरू हुआ था जी? लखनऊ में, पटना में। हम देखेंगे एक, आ, ये अतिवादी एक इस्लामी आंदोलन था, ठीक है। आपका जो है ये एक इस्लामी आंदोलन था, ये आपका एक इस्लामी आंदोलन था, ध्यान रखना, पहला पॉइंट। और मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब को दिया जाता है और इसका श्रेय हम देखेंगे इसे दिया जाता है। भाई हम देखेंगे कि ये जो इस्लाम के पैगंबर के समय में था, इसके बारे में भाई इन्होंने काफ़ी कुछ भाई इस्लामों में हम देखेंगे चीज़ों को लेकर के ये आंदोलन शुरू किया था। और हम देखते हैं भाई ये आंदोलन जो है स्पेशली हम देखेंगे वहाबी आंदोलन की जब हम बात करते हैं, ये एक इस्लामी आंदोलन है और इसका श्रेय हम देखेंगे मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब को जाता है। भाई आप देखते हैं कि बच्चों इस्लाम को असल हालात में इस्लाम के पैगंबर के समय में था, उसे ये चरमपंथी मानते थे। भाई आप देखेंगे कि ये आंदोलन आपका शुरू किया गया है और भाई लखनऊ में, पटना में, तमिलनाडु में या मुंबई में। सबसे मेन है कि इसका केंद्र कहाँ था, भारत में। भाई 457 का आंसर होगा इसे पटना। हम देखेंगे इसका सेंटर जो था पटना में था, भाई तमिलनाडु में नहीं होगा। भाई इसका सेंटर जो होगा कहाँ होगा, पटना में होगा।
भारत में दास प्रथा, भाई स्लेव सिस्टम आपने सुना होगा, स्लेव सिस्टम भाई हम देखेंगे स्लेव सिस्टम स्पेशली हम देखेंगे कब इलीगल घोषित कर दिया गया, इलीगल हम देखेंगे ये घोषित कर दिया गया इज ए स्लेव सिस्टम। कब हम देखेंगे इलीगल घोषित कर दिया गया is a slave system. Slave system की भाई हम बात करते हैं भाई आपको पता होगा कि यहाँ पर जो है <clears throat> स्लेव सिस्टम की जब हम बात करते हैं तो 458 का भाई आंसर होगा इन 1843 में, ठीक है। भाई हम देखेंगे स्लेव सिस्टम को जो है फाइनली हम देखेंगे 18 हम देखेंगे आपका जो है 43 में हम देखेंगे इसको जो है दास प्रथा को अवैध घोषित कर दिया था, अवैध। भाई 1843 से आपको लग ही रहा है इंडियन स्लेवरी एक्ट आया था इस समय। क्या आया था आपका? इंडियन स्लेवरी एक्ट आया था। और हम देखेंगे भाई यहाँ पर जो इसे पूरे तरीके से हम देखेंगे भाई यहाँ पर जो है इलीगल घोषित कर दिया था। ए इज द राइट आंसर होगा। किसे आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है? Who was the father of modern India? Bhagat Singh, Mahatma Gandhi, Raja Ram Mohan Roy और रामकृष्ण परमहंस। देखो भाई यहाँ पर बहुत ध्यान रखना, भगत सिंह नहीं हो सकते, गांधी जी ने कभी भी इसे आधुनिक भारत का पिता नहीं कह सकते हैं। और रामकृष्ण परमहंस ने हम देखेंगे ऐसा कुछ काम किया नहीं था जिसके लिए आधुनिक भारत का पिता कहे। जी हम देखेंगे इसे राजा राम मोहन राय क्यों कहा जाता है आपको बता दें भाई। सभी बच्चे भाई क्लास को लाइक भी कर दो और शेयर भी। भाई आपको ये मैं बता दूं, मैं आपका स्पेशल में बहुत सारे ऐप में फ्री क्लास ले रही हूँ, वहाँ पर मैं आपका करंट अफेयर ले रही हूँ आपका फोर्टीन्थ मंथ का, ठीक है। और भाई आप देखेंगे करंट अफेयर के साथ में दूसरा आपका क्लास ले रही हूँ आपका हिंदी ग्रामर, और भाई आप देखेंगे साथ में मैं आपका ज्योग्राफी और हिस्ट्री भी ले रही हूँ, और इसी के साथ में भाई हम देखेंगे आपकी मैं साइंस की भी क्लास लेती हूँ। आप साइंस की भी क्लास कर सकते हैं, जिन बच्चों का साइंस वीक है इसमें केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायो की क्लास होती है। भाई Raja Ram Mohan Roy is a right answer होगा। अब भाई हम राजा राम मोहन राय की बात करते हैं, इन्होंने मॉडर्न एजुकेशन को सपोर्ट किया था। भाई इन्होंने जो मॉडर्न एजुकेशन को समय सपोर्ट किया था, हम देखेंगे मूर्ति पूजा या एक इन सब का विरोध किया था। मूर्ति पूजा का हम देखेंगे इन्होंने विरोध किया था। कुल मिला के समाज को भाई हम देखेंगे रूढ़िवादिता से बाहर निकालना चाहते थे। हम देखते थे ये चाहते थे कि भाई इनका मानना था कि मॉडर्न एजुकेशन को हमें अपनाना चाहिए, मूर्ति पूजा या जो है धार्मिक प्रथाओं से हमें बाहर निकलना चाहिए, हमें जो है धार्मिक प्रथा से क्या होना चाहिए, हमें जो है बाहर आना चाहिए। ये भाई इनकी सोच थी। सी इज द राइट आंसर होगा। कूका आंदोलन को किसने भाई संगठित किया? भाई आप सभी बच्चे जो आंसर दे रहे हैं, कुछ का सही भाई कुछ का गलत, आप सभी बच्चे भाई क्लास को लाइक और शेयर भी करते जाइए। आप सभी बच्चे भाई क्लास को लाइक और शेयर भी करते जाइए।
फोर सिक्सटी का आंसर क्या होगा? गुरु रामदास, गुरु नानक, गुरु राम सिंह, गुरु गोविंद सिंह, इनमें से कोई नहीं। कूका आंदोलन भाई, कूका आंदोलन, कूका मूवमेंट हुआ था ना, as a Kuka movement is a religious political movement in Punjab, is a, ये हम देखेंगे is a Kuka movement was a religio political movement in Punjab. भाई हम देखेंगे इन पंजाब है स्पेशली, ये आपका भाई मूवमेंट जो है पंजाब में हुआ था। लेकिन भाई मैंने आपसे पूछा इसमें कौन थे भाई, कौन जो शामिल थे उनके बारे में हमें बताइए, कौन शामिल थे भाई। आपको बताना है गुरु रामदास कौन थे भाई, ये आपको बताना है भाई। जल्दी से भाई आप बता दीजिए क्या होगा। जी भाई आप सभी बच्चे भाई इसका आंसर बताएँगे। इसमें भाई फोर सिक्सटी भाई हमने फिफ्टी से शुरू किया था, आपका दस क्वेश्चन यहाँ पर हो गया और हम देखेंगे बी इज द राइट आंसर होगा गुरु रामदास। वेदों की ओर लौटो किसने कहा था? अभी अभी आपको मैंने कहा था, देखो ए ह्यूम ने आईएनसी की स्थापना की, आर एस दत्त ने नहीं होगा, आपका माइकल मधुसूदन और एनी बेसेंट। भाई आपको बताना है वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था। वैसे भाई आपको बता दें जब आप इस क्वेश्चन का आंसर देखेंगे भाई हम देखेंगे वेदों की ओर लौटो, वेदों की ओर लौटो, भाई हम देखेंगे ये नारा किसने दिया था, ये नारा जो है हम देखेंगे भाई किसने दिया था। भाई आपको आंसर में काफी लोगों का भाई नाम लिखा हुआ है। भाई देखो भाई इसमें क्या है ऑप्शन में ना एक ऑप्शन होना चाहिए आपका यहाँ पर जो है दयानंद सरस्वती, क्योंकि भाई आपको बता दे यहाँ पर किसी और आ, इनमें नाम आपका जो है ऑप्शन सही नहीं है, ध्यान रखना ऑप्शन सही नहीं है, क्योंकि भाई अभी अभी आपको मैंने बताया था दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की।
आर्य समाज की हम देखेंगे इन्होंने जो है स्थापना की और इन्होंने ही हम देखेंगे आपका जो है हम देखेंगे वेदों की और लौटों का नारा दिया। तो भाई आपको एक ऑप्शन डी ऑप्शन मैंने दिया है, D is the right answer, Dayanand Saraswati. हम देखेंगे इन्होंने कहा था वेदों की ओर लौटो, मतलब जो अपने हिंदू धर्म को छोड़कर कहीं और निकल गए वापस आ जाइए। इनमें से कौन फराइजी विद्रोह का नेता था? दादू मियाँ, शमशेर गाजी, आगा मोहम्मद रजा या वजीर अली। 462 का भाई आप लोग आंसर देंगे क्या होगा? 462 का भाई आप आंसर देंगे क्या होगा? भाई कौन फराइजी विद्रोह का नेता था? फराइजी विद्रोह, फराइजी मूवमेंट भाई हुआ था भाई आपको पता है। आप देखेंगे was a movement lead by Haji Sirajuddaulah, है ना, हाजी आपका सरीतुल्ला होगा, नॉट सिराजुद्दौला। भाई हम देखेंगे यहाँ पर जब हम बात करते हैं तो 462 का आंसर हम देखेंगे भाई आपको जब हम बात करें यहाँ पर आपका फराइजी, फराइजी विद्रोह के बारे में, ये इस्लाम धर्म में सुधार करना था। ये आंदोलन हुआ था इस्लाम में, इस्लाम रिलीजन में हम देखेंगे सुधार के लिए, ठीक है भाई हम देखेंगे सुधार के लिए हुआ था। और ये पूर्वी बंगाल में हाजी सरियतुल्ला द्वारा शुरू किया गया था और इस्लाम धर्म के लोगों को, को हाजी सरियतुल्ला, इस हम देखेंगे राइट आंसर होगा इज हाजी सरियतुल्ला। हाजी सरियतुल्ला द्वारा हम देखेंगे भाई इसका उद्देश्य इस्लाम धर्म को में सुधार करना। और इसके मरने के बाद हम देखेंगे दादू मियाँ आता है। भाई हम देखेंगे वैसे तो इसको शुरू करने वाला अगर हम देखेंगे भाई हम देखेंगे कि यहाँ पर जो शुरू तो किया था यहाँ पर किसने भाई आपका जो है हाजी आपका सरियतुल्ला, हाजी सरियतुल्ला ने हम देखेंगे शुरू किया था, ठीक है, ने किया था हम देखेंगे शुरू यहाँ पर। बट हम देखेंगे इनके डेथ के बाद हाजी सरियतुल्ला के शुरू किया था, इनके डेथ के बाद, इनके डेथ के बाद हम देखेंगे दादू मियाँ जो हम देखेंगे यहाँ पर भाई इनके हाथ में भाई आ जाता है। दादू मियाँ पुलिस के द्वारा गिरफ्तार कर लिए गए थे 1800, अ, भाई हम देखेंगे इसे पुलिस ने अरेस्ट कर लिया था, पुलिस ने हम देखेंगे इसे जो है अरेस्ट कर लिया था आपका 18 आपका 47 में, ठीक है, जेल भेज दिया था। और यहीं इसका हम देखेंगे डेथ भी हो जाता है। इनका हम देखेंगे दादू मियाँ का जो डेथ है हम देखेंगे आपका 1862 ईस्वी में भाई हम देखेंगे हो गया था, ठीक है भाई हम देखेंगे आपका आंसर जो होगा यहाँ पर ए होगा, A is the right answer है। चलो भाई आप सभी बच्चे जो क्लास में आ रहे हैं क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर देना। भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है, देव समाज का संस्थापक इनमें से कौन था? वल्लभ भाई पटेल, शिवनारायण अग्निहोत्री, रामकृष्ण परमहंस, दादा भाई नौरोजी। भाई हम देखेंगे आपका जो क्वेश्चन है 463 का भाई आपको आंसर बताना है, ठीक है भाई आपको जो है 463 का यहाँ पर आंसर बताना है।
463 का भाई हम देखेंगे आपका आंसर जो होगा यहाँ पर बी होगा, Shiv Narayan Agnihotri is the right answer. Brahmo Samaj किस सिद्धांत पर आधारित है? बहुवाद, आदेववाद, नश्वरवाद और एकेश्वरवाद। भाई बहुदेववाद हिंदू धर्म का थ्योरी है, है ना। हिंदू धर्म में आप देखेंगे हम बहुत से ईश्वर की पूजा करते हैं, लेकिन मैं ब्रह्म समाज की बात कर रही हूँ, बात कर रही हूँ राजा राम मोहन राय जो हम देखेंगे मूर्ति पूजा के विरोधी थे। तो हम देखेंगे इसका आंसर जो होगा 464 का आंसर जो होगा डी होगा। एकेश्वरवाद मतलब एक ईश्वर की पूजा पे इन्होंने बदल दिया था, एक ईश्वर की हम देखेंगे पूजा पर इन्होंने जो है यहाँ पर हम देखेंगे बल दिया था, बल दिया था। तो D is the right answer है। इनमें से किसने कहा था अच्छा शासन स्वशासन की स्थापना नहीं है? स्वामी विवेकानंदा, रविन्द्रनाथ टैगोर, स्वामी दयानंद सरस्वती, लोकमान्य तिलक। 465 का आंसर क्या होगा? भाई आप सभी को बता दें मैं आपका फ्री क्लास ले रही हूँ जिसमें आपको पीडीएफ नोट्स भी मिलेगा। आप देखेंगे ये क्लास आपका जो स्पेशली होगा आपका आ, आ, भाई रोज़ सुबह नाइन ए एम में होता है, करंट अफेयर की आपकी क्लास होती है। और भाई हम देखेंगे दूसरी क्लास आपकी फोर पी एम में होती है, इसमें आपका ज्योग्राफी होता है या हम देखेंगे आपकी जो है हिस्ट्री होती है, कोई एक क्लास होगा। और फिर हम एट पी एम में देखते हैं क्लास होती है, या तो ये साइंस होता है या आपका हिंदी ग्रामर। भाई आप देखेंगे रोज आपका टॉपिक बदलता है, ये बात ध्यान रखना, फिक्स नहीं होता। 465 का आंसर हम देखेंगे यहाँ पर सी होगा, सी होगा। 465 का आंसर हम देखेंगे Swami Dayanand Saraswati is the right answer. Prarthana Samaj के संस्थापक कौन थे? प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? स्वामी सहजानंद, आत्माराम पांडुरंगा, स्वामी दयानंद सरस्वती, या इनमें से कोई नहीं। 466 का आंसर क्या होगा जी? भाई आप सभी बच्चे क्लास को लाइक भी करिए, शेयर भी करिए और सब्सक्राइब भी करिए। भाई आपको बता दें आपका बहुत सारे और दूसरे एडुकेटर जो है ऐप पे हम देखेंगे आपका प्लस का कोर्स ले रहे हैं, आप प्लस के कोर्स को भाई ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। जिनको भाई ज्वाइन करना है आप सभी बच्चे भाई ज्वाइन कर सकते हैं। 465 का आंसर जो होगा, 66 का आंसर जो होगा इसे आत्मारंगा पांडुरंगा, इन्होंने हम देखेंगे प्रार्थना समाज की स्थापना की थी। इनमें से कौन सा शहर, इनमें से हम देखेंगे कौन सा शहर चोल राजाओं की राजधानी थी? तंजोर, चित्रपल्ली, मदुरै या सांची? भाई सांची आप देखना एमपी में है, यहाँ मत पहुँच जाना आप सब। और ये तीन आपको साउथ में मिलेंगे। तो भाई आप जल्दी बताइए चोलों का संबंध हम देखेंगे आपका जो है जी 467 का आंसर क्या होगा जी आपका तंजावर। इसे हम देखेंगे तंजावर में हम देखेंगे इन्होंने बहुत बड़ी एक शिव टेम्पल भी बनाई है। शिव टेम्पल हम देखेंगे बनाई is a very big temple. आप देखेंगे इस टेम्पल को क्या कहा जाता है भाई? तंजावर का शिव टेम्पल। तंजावर में हम देखेंगे जो Shiv temple is a very famous temple. भाई आप देखेंगे बृहदेश्वरा टेम्पल इज, हम देखेंगे Brihadeeswara temple is a Brihadeeswara temple. भाई हम देखेंगे यहाँ पर जो है तंजावर में हम देखेंगे चोलों ने बनाया था। तंजावर में हम देखेंगे चोला का हम देखेंगे जो टेम्पल है ये स्पेशली आपका Brihadeeswara temple is a Brihadeeswara temple. तो राइट आंसर होगा 467 का आंसर भाई हम देखेंगे A is the right answer. Pandya साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? कावेरीपट्टनम, कांची, मदुरई और तिरुचि। पांड्या, भाई पांड्या के बारे में आप लोगों को मैंने पढ़ाया था ना, चेल चोरा पांड्या, भाई आप लोगों ने पढ़ा है ना, चेर चोला पांड्या, भाई आप लोगों ने पढ़ा ही है। Pandya dynasty is a very famous dynasty, also known as the Pandian of Madurai, as a Madurai, also known as a Madurai. हम देखेंगे भाई ऑन ऑफ द, हम देखेंगे थ्री, हम देखेंगे एथेंशियली तमिल, हम देखेंगे यहाँ पर जो है आपको भाई ये मिलेगा चोल चेरा एंड सन पांड्या। भाई हम देखेंगे कि यहाँ पर जो है अभी आपका यहाँ पर जो टुडे दे पार्ट ऑफ हम देखेंगे अभी आपका जो तमिलनाडु होगा, तो आपका आंसर होगा सी। भाई सभी बच्चे जो क्लास में क्लास को लाइक एंड शेयर जरूर करिए। वह पोर्चुगीज कौन था जो गोवा पर अधिकार कर लिया था? भाई आपको पता है पोर्चुगीज में अलग अलग गवर्नर जनरल आए थे, है ना। इसमें भाई हम देखेंगे वास्को डी गामा तो 1498 में था एज ए मर्चेंट, ये भाई रूल करने नहीं आया था, ध्यान रखना, एज ए मर्चेंट, मर्चेंटगिरी करने आया था। फिर हम देखेंगे यहाँ पर आपको नीनो डी कुन्नो भी था, नीनो डी आपको जो है कूनो भी होगा, लेकिन उससे पहले आपका अल्बुकर्क और हम देखेंगे आपका अल्फांसो आए थे, अल्फांसो डी अल्बुकर्क हम देखेंगे था यहाँ पर, ठीक है, और एक अल्मीडा था। भाई आपको पता होगा एक आपका अल्मीडा आया था, फिर हम देखेंगे एक आपका जो है यहाँ पर अल्बुकर्क आया था। भाई आप देखेंगे यहाँ पर यूसुफ, यूसुफ आदिल शाह से, यूसुफ आदिल शाह से, आदिल शाह से हम देखेंगे इन्होंने गोवा को छीन लिया था, गोवा को हम देखेंगे छीन लिया था। किसने छीना था भाई? हम देखेंगे इनके गवर्नर जनरल जो है आप देखेंगे ये सेकंड थे, इनके सेकंड ये आपके गवर्नर जनरल थे, इन्होंने जीना जीता था, ये फर्स्ट थे, ये आपके सेकंड थे और नीनो डी कुन्हा थर्ड थे, है ना। इन्होंने हम देखेंगे हेडक्वार्टर भी परिवर्तन करने का काम किया था। A is the right answer होगा ए।
भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल कौन था? Robert Clive, Warren Hastings, Sir John Shore या इनमें से कोई नहीं। 470 का क्या आंसर होगा जी, आप लोग बताएँगे। ईस्ट इंडिया कंपनी का as a first governor general of India is a Robert Clive ना जी। भाई बहुत सिंपल क्वेश्चन है, हमने भाई आपसे पूछा first governor general of India is Robert Clive, Warren Hastings. आप देखेंगे आपको first governor general, the first governor general of India is a Warren Hastings, is a Lord William Bentinck. भाई कौन था? 470 का आंसर क्या होगा भाई? मैंने एक तो भाई आप देखेंगे आपका फर्स्ट गवर्नर जनरल आता है, ठीक है, फर्स्ट फर्स्ट आपका जो है first governor general of India, भाई इसमें आपको बंगाल देना होगा। इसमें भाई हम देखेंगे इज वॉरेन हास्टिंग आता है, लेकिन भाई फर्स्ट गवर्नर आपका जो है जनरल मैंने कहा of India East India Company, भाई मैंने ईस्ट इंडिया कंपनी का पूछा है भाई, आप सभी को भाई बताना होगा इसका आंसर क्या होगा। भारत में जो है पहला गवर्नर जनरल भाई कौन होगा? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रथम गवर्नर जनरल हम देखेंगे is a Warren Hasting. B is a right answer होगा। इन 1773 में हम देखेंगे अपॉइंटमेंट हुआ था। किस यूरोप ने भारत में सबसे पहले अपना व्यापार फैलाया और प्रभावित किया? ब्रिटिश, पोर्चुगीज, डच और फ्रेंच। भाई जल्दी से भाई इसका आंसर बता देंगे। Very simple is a Portuguese. Portuguese हम देखेंगे इन्होंने भारत में अपना व्यापार फैलाया था। भाई ये प्रथम आया भी था ना, हम देखेंगे प्रथम आया था। और भाई हम देखेंगे फ्रेंच जो है सबसे ये लास्ट में आया था, ये लास्ट में आया था और सबसे अंत में ये गया, अंत में ये गया, अंत में हम देखेंगे ये गया।
वास्को डिगामा कहाँ रहने वाला था भाई? वास्को डिगामा आपको पता है इज ए मर्चेंट है ना भाई, आपका ये केरला के कालीकट में आया था। भाई आपको बताना है कहाँ का रहने वाला था। फोर सेवन फिफ्टी सेवेंटी टू का भाई आपको आंसर बताना है। जी is a right answer is a Portuguese. भाई ये पोर्चुगीज का रहने वाला था, आप सभी देखेंगे is a right answer is a Portuguese. C is a right answer, पुर्तगाली था। वह अंग्रेज जिसने सम्राट जहांगीर के दरबार में आकर भेंट किया था वो कौन था भाई? Sir Thomas Roe, sir John Sayer, राल्टा बीटा या इनमें से कोई नहीं। 473 का भाई आपको आंसर बताना होगा, क्या होगा? 473, 473 is sir Thomas Roe. Sir Thomas Roe हम देखेंगे जहांगीर के दरबार में गया था ना मिलने के लिए। A is the right answer होगा। भाई आप सबको बता दूं कि मैं आपका काफ़ी सारा फ्री क्लास लेती हूँ और इसमें आपको पीडीएफ भी मिलता है। आप भाई हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, आप इस फ्री क्लास में कनेक्ट होंगे तो भाई इसके लिए आपको अपना फ़ोन नंबर छोड़ना पड़ेगा। आप अपना फ़ोन नंबर छोड़ देंगे तो भाई हम आपसे कनेक्ट हो जाएंगे और आपको फ्री क्लास का लिंक प्रोवाइड कर देंगे। सिख गुरुद्वारा सुधार अधिनियम कब पास किया गया? 25, 30, 35 या 45 में? 474 का भाई आप लोग आंसर बताएंगे। सिख गुरुद्वारा सुधार अधिनियम कब पास किया गया? भाई 474 इज ए ए आंसर होगा ना, is a A, A is a right answer होगा भाई, A is a right answer होगा। स्वामी विवेकानंदा किस स्थान में धार्मिक सम्मेलन में फेमस हुए थे? भाई विवेकानंदा के गुरु हम देखेंगे रामकृष्ण स्वामी, रामकृष्ण जी थे, है ना, ये इनके भाई गुरु थे। भाई आपको पता होगा कि इन्होंने जो है आ, आ, वे, आ, वेल्लूर मठ की स्थापना में इनका योगदान रहा। तो भाई आप देखेंगे, आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। भाई आप सभी बच्चे भाई बताएंगे। और आपको बता दें बच्चों, हमारे यहाँ प्लस का कोर्स चल रहा है, कुछ एडुकेटर जो भी ले रहे हैं उनका भाई आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, उनका भाई आप सब्सक्रिप्शन जो है ले सकते हैं और इसका सब्सक्रिप्शन लेंगे तो भाई आप उनका क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन आप मेरे कोड का ज़रूर प्रयोग करना, जब भी आप भाई यहाँ पर जो है क्लास लेंगे तो मेरे कोड का प्रयोग करना, आपको 10% भाई डिस्काउंट मिलेगा।
475 का आंसर हम देखेंगे भाई, आपका आंसर होगा B, B is the right answer है। शिकागो में लिए थे ना। वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, यह व्याख्या किसकी है? स्वामी विवेकानंदा, राधाकृष्ण, दयानंद या श्रद्धानंद द्वारा। भाई आपको पता होगा कि एक व्यक्ति है जिसने भाई कहा था कि वेदों की ओर लौटो। किसने कहा था? वेदों की ओर लौटो, वेदों की ओर लौटो। लेकिन इन्होंने जो है हिंदू धर्म के पाखंडों का विरोध किया था। इन्होंने पाखंडों का हम देखेंगे विरोध किया था, विरोध किया था, ठीक है। पाखंडों का हम देखेंगे इन्होंने विरोध किया था हिंदू के, हिंदू धर्म के हम देखेंगे इन्होंने जो है पाखंडों का विरोध किया था। भाई आपको बताना है क्या होगा आंसर। 476 का आंसर भाई क्या होगा जी? C is the right answer. Dayanand Saraswati Arya Samaj की स्थापना की थी। आर्य समाज की हम देखेंगे इन्होंने जो ही वाज द फाउंडेड, हम देखेंगे इज द आर्य समाज, है ना। राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे जी? राधा स्वामी सत्संग भाई ये अभी भी भारत में बहुत जगह आपको पता है, शिवदयाल साहब, हरिदास स्वामी, स्वामी सहजानंद, स्वामी श्रद्धानंद। भाई आपको बताना है कहाँ पे मिलेगा। 477 का आंसर बताएंगे भाई। जी भाई आप सभी बच्चे भाई आंसर बताएंगे क्या होगा। 477 का आंसर हम देखेंगे शिवदयाल साहब ने हम देखेंगे राधा स्वामी सत्संग की स्थापना की थी। 477 होगा। भाई आप सभी बच्चे क्लास को लाइक भी कर दो और शेयर भी कर दो, ठीक है भाई। आपको बता दें मैं आपका पूरा जो आप 500 क्वेश्चन का सीरीज आपका कंप्लीट कर दूंगी। रामकृष्ण परमहंस का मूल नाम क्या था? रामकृष्ण परमहंस का मूल नाम क्या था? 478। गौरांग, महाप्रभु, नरेंद्र दत्त, निमाई पंडित या कुछ और?
स्वामी विवेकानंदा के गुरु, स्वामी विवेकानंदा के आपको पता है गुरु है ना भाई, आपको बताना है कौन थे भाई। 478 का आंसर क्या होगा? Is a Gadadhar Chattopadhyay, is a Gadadhar Chattopadhyay is the right answer. Ramakrishna मुख्यालय का हम देखेंगे मिशन का मुख्यालय कहाँ पर है, रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय कहाँ पे मिलेगा जी आपको? रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय कहाँ पे मिलेगा भाई? आप सभी बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर देंगे हमें। 479 का आंसर क्या होगा जी? 479 का आंसर क्या होगा जी? हम देखेंगे वेल्लूर मठ, वेल्लूर मठ भाई रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय वेल्लूर मठ है। संवाद कौमुदी पत्र के संपादक थे कौन भाई? संवाद कौमुदी, संवाद कौमुदी। भाई आप सभी भाई इसका आंसर बताइए।
भाई 480 का आंसर क्या होगा यहाँ पर भाई आपको बताना है। D is a right answer. भाई राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज की स्थापना की, सती प्रथा का हम देखेंगे इन्होंने उन्मूलन किया और भाई हम देखेंगे भारत के एक धर्म सुधारक के रूप में आप इसे जानते हैं, एक धर्म सुधारक और एक समाज सुधारक के रूप में आप इसे जानते हैं। स्वामी दयानंद सरस्वती का भाई मूल नाम क्या था? भाई सभी बच्चे भाई यहाँ पर बताएँगे स्वामी दयानंद का। भाई आप सभी बच्चे क्लास को लाइक और शेयर जरूर करिए। भाई आप में जो भी बच्चे हमारे यहाँ क्लास में हैं अभी, आप सभी क्लास को लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करिए। और आप में जो भी भाई सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है भाई वो सब्सक्रिप्शन के लिए भाई हमसे कनेक्ट हो सकता है, अपना नंबर छोड़ सकता है। प्लस में और भी एडुकेटर आपका क्लास ले रहे हैं, और एडुकेटर आप देखेंगे और एडुकेटर जो है आपका क्लास ले रहा है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। भाई आपको स्वामी दयानंद सरस्वती के बारे में बताना है। स्वामी हम देखेंगे आपका स्वामी दयानंद, स्वामी आपका जो है दयानंद भाई हम देखेंगे यहाँ पर आपको सरस्वती का भैया बारे में बताना है। भाई इज ए इंडियन फिलोसफर है ना, is a Indian philosopher, social leader and the founder of is a Aryan Samaj, a reform movement of the Vedic Dharma, and he was the हम देखेंगे first to give the call of is a Swaraj as India is a Indian. So भाई आप देखेंगे यहाँ पर भाई आप सभी भाई यहाँ पर देखेंगे Dayanand Saraswati was an Indian philosopher, as a social leader and founder of the Aryan, as a founder of the Dayanand Saraswati. भाई इसके बारे में भाई हम देखते हैं, इनका जन्म जो है आपका टंकारा में हुआ था, ठीक है। इनके गुरु थे वृजानंद, आपका डंडेशा, ऐसे हम देखेंगे इनका गुरु थे। भाई इन्होंने जो हम देखेंगे 481 का आंसर होगा Mool Shankar. Is a real name is a Mool Shankar, is a real name is a Mool Shankar, is a real name is a Mool Shankar. So B is the correct answer. Brahmo Samaj की स्थापना की किसने की थी? Who was the founder of Brahma society? भाई हम देखेंगे ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? Brahmo Samaj 20 August 1828 in Calcutta, 20 August 1828 in Calcutta, Calcutta. Founder as a founder is a Raja Ram Mohan Roy. Mohan Roy. Headquarter, headquarter location, headquarter location is in Calcutta. भाई हम देखेंगे इन्होंने आत्मसभा की, भाई हम देखेंगे स्पेशली जब हम ब्रह्म समाज की बात करते हैं, इन्होंने हम देखेंगे ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। 482 is the right answer is C. 1828 is 1828 is the right answer. 1828 Brahmo Samaj is Adi Dharma. Adi Dharma हम देखेंगे फिर इन फ्यूचर में जाकर के ये टू पार्ट में भाई हम देखेंगे चेंज भी हो जाता है और परिवर्तन हो जाता है। शारदा मणि कौन थे? हु, शारदा मणि रामकृष्ण परमहंस की पत्नी, केशव च-, सेन की बेटी, विवेकानंद की माँ, इनमें से कोई नहीं। इन 483 का क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है क्या होगा। इन 483, 483 ऐसे हम देखेंगे रामकृष्ण परमहंस की पत्नी। भाई आपको पता होगा रामकृष्ण परमहंस की जो पत्नी थी इनको शारदा मणि या शारदा बोला जाता है, Sharda. A is the right answer है। किस राज्य के शासक नवाब वजीर कहलाते हैं? Who was Nawab Wazir? Nawab Wazir. Uh, 484 question आपके वॉल पे है। 484।
इन्हें वाजिद अली खान ने, भाई हम देखेंगे अवध के नवाब, अवध के नवाब हम देखेंगे ये जो है यहाँ पर आप देखेंगे बंगाल के भी नहीं है, कर्नाटक की नहीं। भाई आपको पता होगा वाजिद अली शाह का नाम आपको याद होगा। यहाँ हम देखेंगे अवध का, हम देखेंगे कि यहाँ पर इसे हड़प लिया था किसने, आपका लॉर्ड डलहौजी ने, ऑट्रम की रिपोर्ट के आधार पर। ऑट्रम की हम देखेंगे आपका रिपोर्ट के आधार पर इन्होंने इसे हड़प भी लिया था। तो भाई किस राज्य के शासक नवाब वजीर कहलाते थे? अवध के नवाब। किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की? अलीवर्दी खां, मीर कासिम, मीर जाफर एंड सिराजुद्दौला। 485 का आंसर भाई आपको बताना है किसने अपनी कैपिटल मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की। 485 के भाई हम देखेंगे आपका आंसर क्या होगा, किसने भाई अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की। इसे 485 is the right answer is a Mir Qasim, is a Mir Qasim. भाई सिराजुद्दौला तो वही है ना जिसके समय में भाई आपका ब्लैक होल आपका ट्रेजेडी हुआ था, भाई काफी ब्रिटिश को लेकर एक जगह में भाई जमा करके इनको मार दिया था भाई इसने। तो आपका आंसर होगा बी। भाई सभी बच्चे भाई क्लास को लाइक भी करेंगे और भाई आप लोग जो है शेयर भी करेंगे, लाइक और शेयर भी करेंगे। आदि ग्रंथ किसने संकलित किया था? आदि ग्रंथ भाई हम देखेंगे किसने संकलित किया था आदि ग्रंथ।
486 का भाई हम देखेंगे आंसर जो होगा यहाँ पर डी होगा, गुरु अर्जन देव। भाई Guru Arjan Dev is the right answer, D is the right answer. भाई इसी के साथ भाई हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है आपके वॉल पे। भाई हमें 500 क्वेश्चन खत्म करना है जल्दी से। भाई हम देखेंगे कि यहाँ पर 500 क्वेश्चन हमें खत्म करना है। महाराज रंजीत सिंह के उत्तराधिकारी कौन थे? भाई आपको याद होगा रंजीत सिंह की बात करते हैं तो भाई हम देखेंगे कि यहाँ पर जो है आपको भाई मिलते हैं यहाँ पर नैनीहाल सिंह, हरि सिंह नलवा, शेर सिंह और खड़क सिंह। 487 का आंसर क्या होगा यहाँ पर आप सभी बताएंगे इसे खड़क सिंह। खड़क सिंह हम देखेंगे इनके जो उत्तराधिकारी थे, डी is the right answer होगा। प्रसिद्ध चेतक घोड़ा किसके लिए फेमस था? भाई लक्ष्मीबाई, अकबर, शिवाजी और राणा प्रताप। देखो भाई 488 का आंसर जब भी आप देंगे आपको पता है अकबर के लिए नहीं फेमस होगा, और भाई हम देखेंगे लक्ष्मीबाई के लिए नहीं होगा, हो सकता है कि इन दोनों में से किसी एक के लिए होगा। तो भाई आपका गेस सही हुआ, A is the right answer. Rana Pratap का फेमस हम देखेंगे घोड़ा था आपका यहाँ पर चेतक घोड़ा। बंगाल के इनमें से फैक्ट्रियों में एक जो पुर्तगाली द्वारा स्थापित की गई थी कौन था? चिंसोरा, हुगली, श्रीरामपुर और बांदेल। 489 का भाई आपको आंसर बताना है क्या होगा। जी आप देखेंगे यहाँ पर एक फैक्ट्री जो पोर्चुगीज ने स्थापित की थी बंगाल में, ये आपका हम देखेंगे भाई आपका जो है बांदेल नहीं होगा, आप सभी भाई बच्चे देखेंगे आपका हुगली होगा, हुगली होगा। C is the right answer. पुर्तगालियों ने स्थापित किया था। भाई आपको पता है पुर्तगाली भारत में ये प्रथम आए थे, है ना। और भाई हम देखते हैं इन्होंने जो है गोवा को अपना गढ़ बनाया था, गोवा को, गोवा को अपना गढ़ बनाया था। ये लंबे समय तक भाई गोवा में बस गए थे। यूसुफ आदिल शाह से इसे जीत लिया था। भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? भाई कोलंबस तो नहीं किया था, ये आप देखेंगे निकला तो था भारत को ढूंढने, कहीं और पहुंच गया था। भाई आपका एकदम भाई आंसर सही है। 490 का आंसर जो होगा यहाँ पर हम देखेंगे C is the right answer is a Vasco da Gama. भाई आपका 1498 में इंडिया आया था ना आपका केरला, केरला के हम देखेंगे कालीकट में उतरा था, बहुत सारे यहाँ से मसाला ले गया था। और भाई हम देखेंगे जैमोरिन ने इसका स्वागत किया था, जैमोरिन ने हम देखेंगे इसका जो है वेलकम भी किया था। आपका आंसर होगा भाई सी। भाई आप सभी बच्चे जो क्लास में एक शेयर और लाइक प्लस आप सब्सक्राइब भी कर दीजिए यहाँ चैनल को, ठीक है।
उस क्षेत्र की पहचान करें जहां से यूरोप वासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था। सोर और अफीम कहाँ से मिलेगा? भाई आपको पता होगा अफीम जो इस समय कहाँ से सबसे ज़्यादा मिल रहा था। जी आप लोगों का गैस एकदम सही है, आपका आंसर होगा बिहार। बिहार से हम देखेंगे दो चीज़ें सबसे ज़्यादा मिल रही थी। किसने कहा कि मराठों का उदय आकस्मिक अग्निकुंड की भांति है? किसने कहा कि मराठों का उदय आकस्मिक अग्निकांड की भांति है? ग्रांट डफ, आद्रविक, जादूनाथ सरकार और भाई इसके बारे में आपको बताना है। जी ग्राउंड डफ ने हम देखेंगे कहा था इनके बारे में, A is the right answer होगा। शिवाजी के <coughs> साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी क्या थी? पुणे, पुरंदर, कारवाड़ और आपका रायगढ़। भाई आपको बताना है यहाँ पर, भाई आपको ये भी मैं बता दूं, भाई आपको पता होगा भाई यहाँ पर आप सभी जो बच्चे क्लास भाई सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, प्लस में अदर एडुकेटर जो है आपका भाई क्लास ले रहे हैं, भाई वहाँ जाकर आप क्लास कर सकते हैं सब्सक्रिप्शन लेकर। मेरे कोड का प्रयोग करेंगे तो भाई आपको जो है यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा अच्छा खासा भाई दस परसेंट का पूरा। शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? भाई आप अपना नंबर छोड़ सकते हैं जिससे मैं आपको कनेक्ट हो जाऊँ। फोर नाइन्टी थ्री का आंसर हम देखेंगे यहाँ पर डी होगा, रायगढ़ इज अ राजधानी होगा। भाई शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? भाई आपको पता होगा कि शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था। भाई शिवाजी थे कौन भाई? ये भी आप लोगों के लिए कंफ्यूजन क्वेश्चन है, काफी बच्चों को भाई अभी शिवाजी कौन थे ये भी नहीं पता होगा। शिवाजी कौन थे जी? Shivaji Chhatrapati is a Indian king, भाई ये कौन थे? भाई हम देखेंगे जब हम शिवाजी के बारे में बात करते हैं तो आप सभी देखेंगे भाई यहाँ पर जो है पश्चिमी भारत में मराठा साम्राज्य की नींव रखी थी इन्होंने। हम देखेंगे 1674 ईस्वी में आपका वेस्ट इंडिया में जो है आपका मराठा एम्पायर की हम देखेंगे इन्होंने नींव रखी थी, नींव रखी थी, ठीक है। और हम देखेंगे औरंगजेब के मुगल साम्राज्य से इन्होंने संघर्ष किया था। रायगढ़ में इनका राज्याभिषेक हुआ था। रायगढ़ में हम देखते हैं इनका जो है सिक्सटीन सेवेंटी फोर में इनका राज्याभिषेक हुआ था। राज्याभिषेक हम देखेंगे यहाँ पर हुआ था। तो भाई आपका आंसर जो होगा 494 का आंसर जो होगा B is the right answer होगा, बी बी। किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? औरंगजेब। भाई हम देखेंगे आपका आंसर जो होगा यहाँ पर औरंगजेब। किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख हम देखेंगे संभाजी की हत्या की गई थी? भाई संभाजी की हत्या, भाई आपको पता होगा औरंगजेब एक क्रूर शासक था, ठीक है। और भाई आपको बता दे इसके बारे में, भाई आपको बता दे इनकी हत्या औरंगजेब ने किया था। भाई बताया जाता है भाई इन्होंने जो है 11 मार्च 1689 को इनकी हत्या की गई थी। आपका 11 मार्च 1689 को हम देखेंगे इनकी हत्या की गई थी। और मुगल बादशाह औरंगजेब ने सोचा कि इनकी मौत के बाद मराठा साम्राज्य खत्म हो जाएगा, लेकिन इसका उल्टा हो जाता है, बल्कि मराठा एकजुट हो जाते हैं, दक्कन पर कब्जा जमाने और औरंगजेब का सपना कभी पूरा नहीं हुआ। भाई आपको पता है औरंगजेब एक क्रूर शासक था, एक क्रूर शासक था। 496 का आंसर भाई आपको बताना है, अष्ट प्रधान महामंत्री परिषद किसके शासनकाल में थे? 496 का आंसर क्या होगा जी? हम देखेंगे Shivaji is the right answer, C is the right answer होगा, ये आपका शिवाजी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदि शंकर जो बाद में शंकराचार्य बना, इनका जन्म कहाँ हुआ था? भाई शंकराचार्य के बारे में आप जानते ही है, इनके बारे में भाई बताना है जी, इनका जन्म केरला में हुआ था। भाई जो बच्चे क्लास में है, क्लास को शेयर और लाइक ज़रूर कर दीजिए और साथ में सब्सक्राइब भी। और आप में जो बच्चा भाई यहाँ पर सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है तो भाई वो जो है यहाँ पर अदर का एडुकेटर का प्लस का कोर्स ज्वाइन कर सकता है। भाई चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से थे? भाई आपको पता होना चाहिए कृष्ण भक्त थे, ये जो है बहुत बड़े कृष्ण भक्त थे। और भाई हम देखेंगे इसके बारे में जब हम देखते हैं तो आपका आंसर क्या होगा जी? गौंडिया संप्रदाय के थे, कृष्ण भक्त थे। और भाई ये जो है A is the right answer होगा। और आपका लास्ट क्वेश्चन आपके वॉल पे, महाराष्ट्र में भक्ति संप्रदाय इनमें से किसकी शिक्षाओं द्वारा फैला था? महाराष्ट्र में संत ज्ञानेश्वर, संत ज्ञानेश्वर के द्वारा हम देखेंगे यहाँ पर भाई ये शिक्षा फैला था। महमूद बेगड़ा किस राज्य का प्रसिद्ध सुल्तान था? मालवा, जौनपुर, खानदेश और गुजरात। जी आपका जो होगा ये गुजरात होगा, गुजरात। भाई हम देखेंगे गुजरात के थे। आप सभी बच्चे भाई यहाँ पर ध्यान देंगे, ये महमूद बेगड़ा जो थे आपके गुजरात के थे। भाई आप सभी बच्चे जो हैं यहाँ क्लास को अधिक से अधिक शेयर करेंगे। और इसी के साथ भाई आपका जो है हमने भाई आपका इस टॉपिक को ख़त्म कर दिया है। आपका जो है यहाँ पर हम देखेंगे 500 क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। भाई आपका मैं स्पेशल में बहुत सारा क्लास लेती हूँ, ये आपका फ्री क्लास है और इसमें आपका पीडीएफ भी मिलता है। आप सभी बच्चे मुझे इसके लिए ज्वाइन कर सकते हैं, अपना फ़ोन नंबर छोड़ सकते हैं, मैं आपको क्लास से कनेक्ट कर दूँगी। अब आपको बता दें बच्चों, इसी के साथ मैं अपने सेशन को खत्म करती हूँ। 500 क्वेश्चन आपका भाई हम देखेंगे यहाँ पर जो है हो गया है।